तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं retirement ऑफ पार्टनर्स के चैप्टर में से उषा पब्लिकेशन की बुक के। तो आज हम करेंगे पहले twenty fourth number question. Ramesh Suresh Naresh partner है फर्म में और प्रॉफिट शेयर रेशियो दी हुई है हमें फाइव थ्री टू की। Naresh रिटायर हो रहा है और new profit share ratio between Ramesh and Suresh दी हुई है टू इज टू थ्री की, ठीक है। ओल्ड प्रॉफिट शेयर रेशियो भी गिवन है हमें और न्यू भी गिवन है, और बोला है on Naresh retirement goodwill of the firm valued है 1,20,000। ओके, सो उसके रिगार्डिंग आपको नेसेसरी journal entry डालने को बोला है for treatment of goodwill on Naresh retirement without raising goodwill account. Goodwill का अकाउंट नहीं बनाना है आपने, ठीक है। तो सिंपली है, पहले हम गेनिंग रेशियो कैलकुलेट कर लेंगे, फिर goodwill का शेयर कैलकुलेट कर लेंगे, फिर गेनिंग पार्टनर्स पे करेंगे रिटायरिंग पार्टनर को, ठीक है। तो चलिए फिर फटाफट से कैलकुलेट कर लेते हैं हम gaining ratio of Ramesh and Suresh. Old profit share ratio है हमारे पास Ramesh Suresh एंड Naresh की कितनी, फाइव थ्री टू की, और न्यू प्रॉफिट शेयर रेशियो दी हुई है Ramesh एंड Suresh की हमारे पास टू इज टू थ्री की। गेनिंग रेशियो का फॉर्मूला है हमारे पास new share minus old share, ठीक है। तो Ramesh का गेन कैलकुलेट कर लेंगे, तो Ramesh का जो न्यू शेयर है वो है टू बाय फाइव, माइनस कर दीजिए उसमें से old share five by ten, ten ले लीजिए एलसीएम, ठीक है। तो टेन को फाइव से डिवाइड किया तो बचा टू, टू मल्टीप्लाई बाय टू कर देंगे तो हमारा आ जाएगा फोर, और माइनस कर देंगे उसमें से हम फाइव, तो ये हमारा आ जाएगा माइनस वन बाय टेन, ठीक है। सो Ramesh का आया है माइनस वन बाय टेन। इसका क्या मतलब है कि Ramesh भी कर रहा है सैक्रिफाइस, जैसे रिटायरिंग पार्टनर अपना शेयर छोड़कर जा रहा है, Ramesh भी अपना कुछ प्रॉफिट का शेयर छोड़ रहा है, कितना, वन बाय टेन, वो है उसका सैक्रिफाइस, गेन नहीं कर रहा। अगर पॉजिटिव वैल्यू आती तभी गेन करता, अब वो कर रहा है सैक्रिफाइस। ओके, अब बहुत सारे बच्चे कमेंट्स करते हैं कि हमें एलसीएम करना सिखाओ, एलसीएम करना सिखाओ, आ, लेकिन आ, मैं एक पर्टिकुलर वीडियो में तो नहीं बना सकता, आ, लेकिन मैंने बहुत सारी वीडियोस में आपको एलसीएम लेना सिखाया हुआ है। आज फिर मुझे कमेंट आए थे तो मैं सोचता हूँ एक बार फिर से आपको एलसीएम करना सिखा देता हूँ। आ, अगले वाले Suresh में मैं आपको एलसीएम करना सिखाता हूँ कैसे करते हैं, ठीक है। तो चलिए कैलकुलेट करते हैं Suresh गेन। Suresh का न्यू शेयर है थ्री बाय फाइव, माइनस कर दीजिए उसका old share three by ten. अब देखिए हमारे पास जब भी सब्ट्रैक्शन और जब भी एडिशन की दो फ्रैक्शन वाली वैल्यूज़ दी होती हैं, जैसे जहाँ पर है three by five minus three by ten, वहाँ पर हमें एलसीएम लेने की ज़रूरत पड़ती है। एलसीएम मतलब lowest common multiple, lowest common multiple, ठीक है। वो वाला आपने मल्टीपल ढूंढना है जिसकी हेल्प से आप दोनों को डिवाइड कर सको, दोनों एक वर्ड से मल्टीप्लाई करके दोनों की दोनों वैल्यू आ सके, ऐसा आपने कॉमन मल्टीपल ढूंढना होता है, ठीक है। और आपको ज़्यादा डिफ़िकल्ट क्वेश्चन तो नहीं आने वाले, क्योंकि ये टेंथ नहीं है जहाँ पर एलसीएम के क्वेश्चन ही आएंगे। सिंपल एलसीएम सीखना है आपने, तो इसलिए मैं आपको सिंपल वे में एलसीएम बताऊंगा जो आपने करना है, ठीक है। ज़्यादा टफ एलसीएम नहीं सीखने की ज़रूरत, सिंपली आपने क्या करना है, देखिए आपको आएगा जैसे टेन और ट्वेंटी, फोर्टी और एट्टी, फोर्टी, सिक्सटी, ऐसे मतलब आएगा जिसका आप कॉमन फैक्टर अच्छे से निकाल पाओगे। जैसे हमारे पास टेन और फाइव की वैल्यू है, इसमें टेन क्या है, हमारा लोएस्ट कॉमन मल्टीपल है, बिकॉज फाइव से दोनों ही डिवाइड हो सकते हैं, तो टेन की वैल्यू ले सकते हैं हम, ठीक है। टेन दूसरी साइड जो है वो भी डिविजिबल है फाइव से और फाइव भी डिविजिबल है फाइव से, ठीक है। तो टेन से छोटा नहीं ले सकते, अगर एलसीएम हम फाइव लेते हैं तो टेन उसमें कॉमन नहीं आ पाएगा, ठीक है। तो इन शॉर्ट हमारे जो अकाउंटिंग के क्वेश्चंस हैं, आपने उसमें क्या करना है, जो भी आपकी बड़ी वैल्यू है आप उसको ले लो, ठीक है। सबसे सिंपल सा वे है, जो दोनों का मल्टीपल सेम हो, मीन जैसे फाइव का मल्टीपल है, डिवाइड डिविजिबल है दोनों फाइव से चाहे टेन से, तो मतलब कॉमन वैल्यू से डिविजिबल है तो बड़ी वाली वैल्यू ले लो, ठीक है। जो भी दोनों में से बड़ी है वो आप ले लीजिए एलसीएम। और और जब आप कैलकुलेशन करोगे तो जो पहली वैल्यू हमारे पास जैसे कि थ्री बाय फाइव है, तो एलसीएम से जो छोटी है तो आप टेन को उस वैल्यू से डिवाइड करोगे, जो भी आपने एलसीएम लिया है उससे आपने, उसे आपने डिवाइड करना है, जो भी आप वैल्यू मीन्स जिसकी वैल्यू भी आप कैलकुलेट करने वाले हो। जहाँ पर हम थ्री और फाइव का देखेंगे ना, अब कॉमन फैक्टर तो हमने ले लिया कौन सा, टेन, तो टेन को फाइव से डिवाइड किया तो आपके पास क्या आया, टू आया, ठीक है। अब टू को मल्टीप्लाई करोगे आप थ्री के साथ तो ये आ जाएगा आपका सिक्स, ठीक है। और उसमें से सब्ट्रैक्ट करोगे थ्री ही, थ्री कैसे, क्योंकि टेन ही हमारा एलसीएम है और टेन ही वहाँ पर है। टेन को टेन से डिवाइड करोगे तो वन ही आएगा, वन मल्टीप्लाई थ्री करोगे तो थ्री ही आएगा, ठीक है। तो जिसकी वैल्यू इक्वल है उसको तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती डिवीज़न, इसलिए मैं करता नहीं हूँ उसको डिवाइड, ठीक है। ये हमारा कॉमन एलसीएम बन जाता है, ओके। तो ये आ, हमारा माइनस करने के बाद निकला रेशो कितना, थ्री बाय टेन, तो ये आ गया हमारा क्या, गेन, ओके।
होप आपको समझ लग गया होगा एलसीएम करना। एलसीएम करने का और सिंपलेस्ट वे क्या है, आप अगर ये भी आपको टफ लगा है तो उसमें आपने कुछ नहीं करना, दोनों ही डिनोमिनेटर वैल्यू को आपने कर देना है मल्टीप्लाई। जैसे जहाँ पर हमारे पास है फाइव एंड टेन है डिनोमिनेटर, तो फाइव को मल्टीप्लाई टेन से किया तो हमारे पास क्या आया फिफ्टी, ठीक है। उसके बाद आपने कर देना है क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, मींस, अ, डिनोमिनेटर ऊपर वाले की वैल्यू से, अ, अ, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देना है डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर के साथ, ठीक है। इसकी आप ऊपर वाली वैल्यू ले लोगे फर्स्ट वाले की, सेकंड वाले की नीचे वाले के साथ आपने कर देना है मल्टीप्लाई। जैसे हमने थ्री को किया मल्टीप्लाई टेन से तो ये आ गया हमारे पास थर्टी, माइनस कर दोगे आप थ्री, अ, को मल्टीप्लाई करोगे फाइव से तो ये आ जाएगा फिफ्टीन, ठीक है। तो आपके पास बैलेंस निकल के आया फिफ्टीन बाय फिफ्टी, ठीक है। तो ये फाइव से डिविजिबल है तो फाइव से अगर आप डिवाइड करोगे तो क्या आ जाएगा थ्री बाय टेन, ओके। यही हमारा गेन निकला है। तो अगर फुल फ्लेज गेन भी आपने निकालना है तो फुल फ्लेज मल्टीप्लिकेशन करके वो भी निकाल सकते हो आप, कोई चक्कर नहीं है, ठीक है। अगर ये आपको सिंपल लगता है तो ऐसे कर लीजिए। वैसे अगर आप हाईएस्ट वैल्यू दोनों में से लेकर, अ, कॉमन मल्टीपल निकाल कर, अ, करना चाहते हो तो वो भी इजी है, अ, थोड़ी सी प्रैक्टिस कीजिए वो भी समझ लग जाएगा, इजी है, कुछ ज़्यादा टफ नहीं है, ओके। तो गेनिंग रेशो बन गया हमारे पास Suresh और Ramesh की। तो गेनिंग रेशो बनेगी नहीं कोई, बिकॉज Ramesh भी सेक्रीफाइस कर रहा है, ओनली Suresh ही गेन कर रहा है, तो Suresh का गेन निकलेगा, अ, सुरे-, Ramesh का आएगा सेक्रीफाइस, तो गेनिंग रेशो कुछ नहीं है। तो चलिए फिर अब टोटल goodwill जो फर्म किया उसका शेयर निकाल लेते हैं रिटायरिंग पार्टनर का। तो लिखिए total goodwill of the firm है हमारे पास 1,20,000, Naresh का शेयर है इन टोटल प्रॉफिट टू बाय टेन, तो Naresh का शेयर इन goodwill आ जाएगा one lakh twenty thousand multiply by two by ten, तो ये निकला ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ओके। तो सेम वे ही हम कैलकुलेट कर लेंगे Ramesh का भी शेयर goodwill का, क्योंकि वो भी सेक्रीफाइस कर रहा है, वो जितना सेक्रीफाइस कर रहा है उस, अ, सेक्रीफिकेशन शेयर के साथ हम मल्टीप्लाई कर देंगे, अ, टोटल goodwill को। तो लिखिए Ramesh शेयर इन goodwill कितना आ जाएगा one lakh twenty thousand multiply by one divided by ten कर दीजिए, तो ये निकला ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है। अ, Ramesh को मिलेगा ट्वेल्व थाउजेंड, Naresh को ट्वेंटी फोर थाउजेंड और Suresh दोनों का टोटल करेगा पे, ओके। तो चलिए journal entry डाल लेते हैं, क्वेश्चन को करते हैं कंप्लीट। जर्नल का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए और एंट्री बन जाएगी हमारे पास Suresh capital account debit to Ramesh capital account to Naresh capital account. Ramesh के goodwill का शेयर है ट्वेल्व थाउजेंड एंड Naresh की कैपिटल का शेयर है ट्वेंटी फोर थाउजेंड, ठीक है। टोटल किया तो हमने आ जाएगा थर्टी सिक्स थाउजेंड, ओके, Suresh के कैपिटल अकाउंट के सामने। तो नरेशन आ जाएगी इसकी बीइंग goodwill एडजस्टेड तो ये हो गया हमारा question complete. Okay, next question हमारे पास 25 लिखा है record the following in journals on the retirement of A, the firm decide A B C D E. आपको 5 पॉइंट दिए हुए हैं। पहले में है to depreciate furniture on straight line basis 10% per annum for 2 years on the cost of rupees 70,000। अभी डेप्रिसिएशन लगाने को बोला है फर्नीचर की, वो भी 2 साल की 10% है, स्ट्रेट लाइन पर लगानी है, कोई दिक्कत नहीं है। सिंपली कॉस्ट का 10% करो, मल्टीप्लाई कर दो उसको 2 के साथ। तो चलिए साथ में साथ इसका सोल्यूशन करते जाते हैं। तो जर्नल का फॉर्म ड्रॉ कर लीजिए, हमें journal entry रिकॉर्ड करने को बोला है। तो पहली journal entry हमारी बन जाएगी revaluation account debit to furniture account. Decrease in value of asset हो रहा है, जब भी वैल्यू एसेट डिक्रीज होता है रीवैल्यूएशन अकाउंट होता है डेबिट, एसेट अकाउंट होता है क्रेडिट। ठीक है, इतने से बन जाएगा जे डेप्रिसिएशन कैलकुलेट कर लीजिए, 70,000 multiply by 10 divided by 100 multiply by 2, तो ये निकल गया हमारा 14,000। तो 14,000 40,000 अमाउंट आ जाएगा और नरेशन आ जाएगी being for depreciation charge on furniture for 2 year. Next है हमारे पास to decrease the value of stock by 25% the total cost is 15,000। अब स्टॉक की कॉस्ट दी हुई हमारे पास 15,000 का है और उसकी वैल्यू डिक्रीज हो रही है 25% से, तो ये भी decrease in value of asset ही हो रहा है। तो बी की journal entry भी सेम ही बन जाएगी, just name of asset change हो जाएगा। तो क्या journal entry बन जाएगी, revaluation account debit to stock account. Stock है हमारे पास 15,000 का, उसका कर लीजिए 25%, तो ये निकला 3,750, 3,750। ठीक है, और नरेशन आ जाएंगी इसकी बीइंग स्टॉक रीवैल्यूड। उसके बाद हमारे पास to bring on record accrued interest 12% per annum on debentures of X and company of rupees 50,000 bought at rupees 60,000। अब 50,000 के हमने डिबेंचर्स खरीदे हुए हैं तो इंटरेस्ट तो उसकी फेस वैल्यू पर ही मिलेगा, मार्केट वैल्यू पर नहीं। हमने चाहे 60,000 के ख़रीदे हैं और चाहे वो 40,000 के ही क्यों ना ख़रीदे हों, लेकिन इंटरेस्ट जो है वो तो उसकी वैल्यू जो फेस वैल्यू है ना 50,000 उस पर ही मिलेगा। तो accrued interest रेज करने को बोला है, तो accrued इंटरेस्ट होता है हमारा एसेट्स। तो ये क्या हो रहा है, accrued इंटरेस्ट बढ़ रहा है, increase in value of asset हो रहा है, और जब भी increase in value of asset होता है तो रीवैल्यूएशन अकाउंट होता है हमारा क्या, क्रेडिट। ओके, तो accrued इंटरेस्ट हमारा एक नया एसेट क्रिएट हो जाएगा, तो वो बन जाएगा डेबिट।
सो journal entry बन जाएगी हमारी accrued interest account debit to revaluation account. 50,000 multiply by 12% कर लीजिए तो ये हमारा अमाउंट निकल जाएगा 6,000। ठीक है, कॉस्ट पर ही आपने कैलकुलेट करना है, जो भी उसकी फेस वैल्यू दी होगी इंटरेस्ट ऑलवेज उस पर ही मिलता है, जिस पर आपने ख़रीदा है उस पर नहीं मिलेगा। ओके, और नरेशन आ जाएगी इसकी being accrued interest recorded in the books. Next है fourth point, to appreciate the plant by 10%। अब प्लांट हमारा एप्रिशिएट हो रहा है, एप्रिशिएट डेप्रिशिएट का ऑपोजिट वर्ड है, मींस डेप्रिशिएट में एसेट की वैल्यू कम होती है, एप्रिशिएट में एसेट की वैल्यू क्या होती है, इंक्रीज होती है। ठीक है, तो जब भी वैल्यू ऑफ एसेट इंक्रीज होता है तो रीवैल्यूएशन होता है हमारा क्रेडिट और एसेट हो जाता है डेबिट। ठीक है, तो इसकी journal entry क्या बन जाएगी, plant cap account debit to revaluation account. कितने अमाउंट से हो रहा है अप्रिशिएट, 10,000 से, तो 10,000 ही लिखेंगे journal entry में अमाउंट भी। ठीक है, 10,000, 10,000 अमाउंट आ जाएगा। नरेशन आ जाएगी being plant revalued. Next and last है हमारे पास ये point, to create a liability for a salary outstanding 5,000। अब नई लाइबिलिटी क्रिएट करनी है 5,000 की, तो जब भी लाइबिलिटी में इंक्रीज आता है या फिर हम न्यू लाइबिलिटी क्रिएट करते हैं उस केस में हम रीवैल्यूएशन अकाउंट को करते हैं डेबिट। जब भी लाइबिलिटी डिक्रीज होती है तो रीवैल्यूएशन अकाउंट हमारा होता है क्रेडिट। ठीक है, ऑपोजिट होता है इसका ट्रीटमेंट एसेट से। तो journal entry क्या बन जाएगी हमारी, revaluation account debit to outstanding salary account, 5,000, 5,000 amount आ जाएगा। नरेशन आ जाएगी इसकी being outstanding salary, uh, recorded in the books. Next question है हमारे पास 26, revaluation account of A B C on retirement of C पर हमें बनाने को बोला है और 5 पॉइंट दिए हुए हैं, प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो दी हुई है 6 3 1 की तीनों की। ठीक है, और तो चलिए फिर करते हैं प्रिपेयर रीवैल्यूएशन अकाउंट। तो सोल्यूशन में सबसे पहले ड्रॉ कर लीजिए रीवैल्यूएशन अकाउंट का फॉर्मेट, और सबसे पहला पॉइंट है हमारे पास unrecorded plant rupees 7,000 was realised at 5,000। अब क्या हो रहा है कि एक अनरिकॉर्डेड एसेट था 7,000 का, वो रियलाइज ही कर लिया, ठीक है, वो बेच दिया है 5,000 से, तो इसका कोई फ़ायदा नहीं है। हम अनरिकॉर्डेड एसेट को पहले बुक्स में रिकॉर्ड करेंगे फिर उसको बेचेंगे 2,000 पे नुकसान पे। इसका सिंपली सोल्यूशन क्या है, आप सिंपल कैश को ही बुक्स में ले लो जितना कैश आपका आया है, ठीक है, वो उस अनरिकॉर्डेड एसेट के वजह से। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, रीवैल्यूएशन अकाउंट को कर देंगे क्रेडिट, बिकॉज हमारा कैश बढ़ रहा है, increase in value of asset हो रहा है ना, तो जब भी वैल्यू एसेट इंक्रीज होता है तो उस हम डालते हैं रीवैल्यूएशन की क्रेडिट साइड। तो लिखिए फिर by cash account 5000 rupees. Okay, next point है हमारे पास unrecorded bill of for stationery rupees six thousand was settled at four thousand five hundred. अब अनरिकॉर्डेड कोई बिल था, लाइबिलिटी है मीन्स हमारी, ठीक है, सिक्स थाउजेंड की थी, वो सेटल की है फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड से, लेकिन लाइबिलिटी सेटल करने में तो हमारा फ़ायदा हुआ है पंद्रह सौ रुपये का, लेकिन वो बुक्स में तो है ही नहीं थी, बुक्स में तो वो लाइबिलिटी ज़ीरो थी। अब हमारा क्या हो रहा है, एक हिसाब से लाइबिलिटी में आ रहा है इंक्रीज, हम पेमेंट कर रहे हैं, ठीक है, तो कैश हमारा जा रहा है, ठीक है, तो लाइबिलिटी में इंक्रीज के अकॉर्डिंग रीवैल्यूएशन अकाउंट को चाहे तो आप डेबिट कर लो, या फिर जब कैश की पेमेंट जा रही है, decrease in value of asset हो रहा है, तब भी आपका रीवैल्यूएशन अकाउंट क्या होगा, डेबिट ही होगा। ओके, तो चलिए इसे रिकॉर्ड करते हैं debit side to cash account four thousand five hundred से। सिक्स थाउजेंड तो बुक्स में था ही नहीं, तो उसे हमें लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है। फोर थाउजेंड फाइव हंड्रेड की हमने पेमेंट की है सेटल करने के लिए, वो लिख लीजिए। नेक्स्ट है हमारे पास unrecorded claim of rupees three thousand was admitted by giving acceptance for three months bill. अब कोई अनरिकॉर्डेड क्लेम था थ्री थाउजेंड का, किसी ने कोई क्लेम मांगा था, हमने वो अभी तक दिया नहीं था, ठीक है, आ, उसको सेटल किया है कि उसका बिल एक्सेप्ट कर लिया हमने कि हम आपके जो बी आर है वो एक्सेप्टेंस आपको दे देते हैं और आपको थ्री मंथ्स के बाद उस बी आर की हम पेमेंट कर देंगे। तो हमारे लिए तो बी पी हुआ। जो भी बी आर बिल रिसीवेबल या बिल पेबल जो होता है ना, वो होता है बिल ऑफ एक्सचेंज। जो भी बिल ऑफ एक्सचेंज को एक्सेप्टेंस देता है वो होता है बायर, ठीक है, वो पैसे पे करता है। ओके, उसको हम ड्राई बोलते हैं। तो जो सेलर होता है उसको हम बोलते हैं ड्रायर। तो बिल ऑफ एक्सचेंज तो समझा दूंगा फिर, चलो वो तो प्लस वन का चैप्टर आपको आता ही होगा सभी स्टूडेंट को, आप इंटेलिजेंट बच्चे हो, तो फिर भी मैं आपको समझा देता हूँ। ये सिंपल सा क्या है कि हमने अगर एक्सेप्टेंस दी है तो आपने बिल पेबल डालना है, अगर हमें एक्सेप्टेंस मिली है तो फिर बिल रिसीवेबल डालना है। ओके।
तो चलिए ये क्या है हमारे पास, अनरिकॉर्डेड क्लेम था, मीन्स बुक्स में रिकॉर्डेड नहीं था, लेकिन अब वो, अ, बीपी में कन्वर्ट हो गया है, मीन इंक्रीज इन लाइबिलिटी हो गया। बिल्स पेबल हमारी होती है लाइबिलिटी, तो लाइबिलिटी बढ़ रही है। जब भी लाइबिलिटी बढ़ती है तो हम रीवैल्यूएशन अकाउंट को डेबिट करते हैं। तो लिखिए फिर रीवैल्यूएशन अकाउंट की debit side to bills payable account 3000। Okay, next है हमारे पास, अ, fourth point, commission rupees 4000 is payable to partner C who is retiring. जो रिटायर हो रहा है उसे कमीशन पे किया जा रहा है 4000 का, ठीक है। अ, कमीशन हमारा एक्सपेंस है, तो रीवैल्यूएशन अकाउंट क्या होगा, डेबिट, ठीक है। अ, टू कर देंगे सी इज कैपिटल अकाउंट, उसको मिल रहा है। ओके, तो डालिए फिर रीवैल्यूएशन अकाउंट की debit side to C is capital account 4000 rupees. Next point है हमारे पास, partner B has taken over the stock of rupees 7000 at the value of rupees 6000। Means क्या है, 1000 लॉस पर, अ, स्टॉक टेक ओवर किया जा रहा है पार्टनर की तरफ से। तो जो लॉस है वो हम कहाँ डालेंगे, रीवैल्यूएशन में। कितना हुआ है, 1000 का, डिक्रीज इन वैल्यू हो गया ना एसेट की, तो ये भी जाएगा debit side of revaluation account. तो लिखिए to stock account 1000। Okay, next है हमारे पास partner A has agree to take responsibility to pay the creditor of rupees 9000। अब 9000 का क्रेडिटर्स है और पार्टनर ने रिस्पॉन्सिबिलिटी ली है ए ने कि मैं पे कर दूँगा, वो टेंशन मत लो। लेकिन यहाँ पर कुछ नहीं बोला कि वो क्रेडिटर है कितने के थे और कितने के में सेटलमेंट हुई है, ऐसा कुछ नहीं है कि 10,000 के थे 9,000 में सेटलमेंट हुई है या 8,000 के थे 9,000 में सेटलमेंट हुई है, ऐसा कुछ भी यहाँ पर नहीं लिखा। तो इसका रीवैल्यूएशन का कुछ लेना देना नहीं है, सीधा ही पार्टनर्स कैपिटल अकाउंट में हम इसे डाल देंगे और क्रेडिटर हमारे कर लेंगे ख़त्म। ओके, तो उसकी अलग से एक journal entry बना देंगे, अ, लिख ही देते हैं, रीवैल्यूएशन का टोटल बाद में लगा लेंगे। तो चलिए बना लीजिए, जर्नल का फॉर्मेट ड्रॉ कर लीजिए। लिखिए creditor account debit to A's capital account 9000, 9000 amount आ जाएगा और नरेशन आ जाएगी being creditor taken over by partner A. Okay, अब बाकी हम रीवैल्यूएशन का प्रॉफिट एंड लॉस निकाल लेते हैं। डेबिट साइड का टोटल है हमारे पास रीवैल्यूएशन का 12,500 एंड क्रेडिट साइड का टोटल है 5,000 ओनली। तो क्रेडिट साइड ही बैलेंस निकला है, अ, कितना बैलेंस निकला है, 7,500। तो ये क्या निकला है, by loss on revaluation account transfer to A B and C capital account in the ratio of 631 की रेशो में हमने इसको डिस्ट्रीब्यूट कर देना है।
सो 7500 है, डिवाइडर बाय कर दिया 10, टोटल जितना भी रेशो का बनता है ना 6 प्लस 3 प्लस 1, 10 से डिवाइड किया तो यह 750, तो सी का निकल जाएगा 750, 750 मल्टीप्लाई बाय कर दीजिए 3, तो हमारे जो, अ, कौन है बी, बी का निकल जाएगा 2250। ओके, और लास्ट में हम 6 से मल्टीप्लाई कर देंगे, ए का भी निकल जाएगा 750 को, तो ये बन जाएगा 4500। तो तीनों का हमारा प्रॉफिट शेयर निकल गया। ओके, तो ये हो गया हमारा क्वेश्चन कंप्लीट। नेक्स्ट है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 27, ए बी सी पार्टनर है, 2 3 1 की रेशो है, they took policy of rupees 5 lakh rupees and paid an annual premium of 20,000 rupees का। A surrender value of policy on retirement of C is 7,500. The partner decide to show, uh, JLP in the books, journalize. अब ज्वाइंट लाइफ पॉलिसी बुक्स में शो करनी है, uh, वो बोल रहा है और उसको शो करने के लिए journal entry डाले, ठीक है। तो सिंपल सा टॉपिक है, लेकिन ज्वाइंट लाइफ पॉलिसी आपके सिलेबस में नहीं है, तो चलिए कोई बात नहीं, फिर भी ये एक journal entry है, मैं आपको सिखा देता हूँ। सिंपल सी है, बुक में हमने एक एसेट रिकॉर्ड करना है, तो एसेट हमारा डेबिट होकर रिकॉर्ड होगा, तो कैपिटल कर देंगे सारी हम क्रेडिट्स। ओके, तो सरेंडर वैल्यू हमें दी हुई है 7500 की, तो 7500 हमें मिलेगा, उस जो सरेंडर करेंगे तो उसको ही हम डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। तो, तो लिखिए journal entry, joint life policy account debit to A's capital account to B's capital account to C's capital account. Joint life policy है हमारी 7500 की, ए का शेयर आ जाएगा 7500 मल्टीप्लाई बाय 2 डिवाइडर बाय कर दीजिए 6, तो ये निकला 2500। सेम वे बी का शेयर आ जाएगा 7500 मल्टीप्लाई बाय 3 डिवाइडर बाय 6 किया तो ये आया 3750, और सी का शेयर आ जाएगा 7500 मल्टीप्लाई 1 डिवाइडर बाय 6 किया तो ये निकला 1250। ओके, सिंपली जितनी सरेंडर वैल्यू है उतनी हमने बुक्स में रिकॉर्ड कर ली है। तो इसकी नरेशन आ जाएगी, being joint life policy bought into the books. Next question है हमारे पास 28, एक्स वाई जेड है पार्टनर और सरेंडर वैल्यू दी हुई है 72,000 appear in the balance sheet. Balance sheet में जो सरेंडर वैल्यू हमें दी हुई है ज्वाइंट लाइफ पॉलिसी की कितनी, 72,000। It was decided on Y's retirement to close this account. और वाई की retirement पे अकाउंट को क्लोज करने को बोला है, तो journal entry डाल देनी है, ठीक है। तो क्या करेंगे जब वाई की retirement हो रही है तो सरेंडर वैल्यू कैसे हम इसे क्लोज करेंगे?
अब सिंपल सी बात है, ऑलरेडी अपीयर्ड है इन द बुक 72,000, मीन जितनी सरेंडर वैल्यू है वो ऑलरेडी बुक्स में तो डाल गई है, वो हमने journal entry नहीं डालनी जैसे हमने प्रीवियस क्वेश्चन में डाली थी, ठीक है। इसमें क्या करना है, जो सरेंडर वैल्यू है उसका एडजस्टमेंट एंट्री डालनी है। अब दो वे हैं इसके एडजस्ट करने के लिए, वो है थ्रू आप कैपिटल अकाउंट एडजस्ट कर लीजिए, ओनली शेयर जो रिटायरिंग पार्टनर का है, तो joint life policy as it is ही बुक्स में रहेगी, वो कहीं नहीं जाएगी, ठीक है। और हमें अभी कुछ भी इस क्वेश्चन में क्लियर नहीं किया कि आपने बुक्स में रखनी है या नहीं रखनी, ठीक है। तो सिंपली आप दोनों में से कोई भी कर सकते हो, ठीक है। एक में आप जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट को एज इट इज़ ही रहने देंगे, एसेट साइड उसे नहीं छेड़ेंगे। जो भी हमारे कंटिन्यूइंग पार्टनर हैं, जितना भी रिटायरिंग पार्टनर का शेयर बनता है वो पे कर देंगे इन गेनिंग रेशो, ठीक है। ठीक है, उसकी journal entry क्या बन जाएगी फिर, X capital account debit, Z capital account debit to Y's capital account. तो वाई का शेयर कितना आ जाएगा, हमारे पास रेशो भी क्वेश्चन में गिवन नहीं है तो इक्वल रेशो ही आएगी, ठीक है। 72,000 को डिवाइड कर दीजिए 3 के साथ, ठीक है, वन बाई थ्री हो जाएगा ना शेयर, फिर सबका one by three, one by three, one by three रहेगा, तो 3 के साथ डिवाइड करेंगे तो ये अमाउंट आ जाएगा कितना, 24,000। अब जो 24,000 है एक्स एंड जेड इसको करेंगे वेयर, वो भी किसमें, गेनिंग रेशो में, तो वो भी गिवन नहीं है, वो भी हमारी क्या रहेगी, इक्वली ही, जो भी न्यू रेशो है वो ही हमारी गेनिंग बन जाएगी। तो इक्वली वो दोनों इसको शेयर कर लेंगे कि 24,000 को, तो एक्स के कैपिटल अकाउंट के सामने आ जाएगा 12,000 और जेड की भी आ जाएगा 12,000, ठीक है। तो एक तो हमारी ये journal entry बन गई, आप ये भी डाल सकते हो, इसमें जॉइंट लाइफ पॉलिसी अकाउंट को हमने छेड़ा नहीं है, ओके। और इसकी नरेशन आ जाएगी being joint life policy adjusted through capital account. दूसरा इसका अल्टरनेटिव बन जाएगा, उसमें आ जाएगा हमारे पास X capital account debit, Z capital account debit to joint life policy account. जितने की जितनी पॉलिसी है वो सारी की सारी बुक्स में से हम कर देंगे ख़त्म, तो जितना भी अमाउंट है वो गेनिंग रेशो में एक्स एंड जेड करेंगे बेयर, ठीक है। तो वो कितना बन जाएगा, वो तो इक्वल ही है रेशो तो इनकी, फिर वो सेम अमाउंट आ जाएगा। जॉइंट लाइफ पॉलिसी का अमाउंट कितना है, 72,000 डिवाइडेड बाय कर दीजिए 2 के साथ, तो दोनों का सेम अमाउंट आ जाएगा 36,000, 36,000, ठीक है। और नरेशन आ जाएगी being joint life policy written off, इसमें हम जॉइंट लाइफ पॉलिसी को कर देंगे राइट ऑफ, ठीक है। दूसरे में हमने किया था एडजस्टमेंट।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास 29, जॉइंट लाइफ पॉलिसी दी हुई है 35,000 की and reserve against this appear in the balance sheet of A B C who share profit 3 to 2 ratio. A retires and it was decided to close these account, journalise. ठीक है, अब क्या है, जितनी जॉइंट लाइफ पॉलिसी है उसके अगेंस्ट उतना ही रिजर्व भी क्रिएट करके रखा हुआ है बिजनेस में, सेम अमाउंट का। ठीक है, 35,000 35,000 से। अब क्या बोल रहे हैं कि आपने ये जो दोनों अकाउंट है क्लोज करने हैं जब ए रिटायर हो रहा है, तो सिंपली क्या करेंगे हम, रिजर्व का अकाउंट क्लोज होगा डेबिट होके और जॉइंट लाइफ पॉलिसी एसेट है उसका अकाउंट क्लोज होगा क्रेडिट होके। तो journal entry इसकी बन जाएगी हमारी joint life policy reserve account debit to joint life policy account, 35,000 35,000 amount आ जाएगा, दोनों अकाउंट हमारे हो गए राइट ऑफ। और नरेशन लिख दीजिए being joint life policy and reserve account closed. Okay, तो ये हमारा क्वेश्चन हो गया कंप्लीट।
टॉपिक का एंड हम करते हैं यहाँ पर। अगर कोई भी कंफ्यूजन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, हम कमेंट में आपका रिप्लाई करेंगे, जितना जल्दी हो सके उतनी रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, कमेंट कीजिए और शेयर करें अपने फ्रेंड्स एंड रिलेटिव के साथ जितना ज़्यादा हो सकता है। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। Thanks for watching, bye bye, good morning, good afternoon, good evening, good night. जब भी आप वीडियो को देख रहे हो, सत श्री अकाल।